आपके बीच बिलकुल भी बात नहीं हो रही है तो उस सिचुएशन में आपके पार्टनर क्या कुछ महसूस कर रहे है क्या कुछ feel कर रहे है आपके लिए या towards this relationship ध्यान रखना है कि एक general timeless और collective reading है जरूरी नहीं है हर बात सब के साथ match कर जाए तो जितना resonate होता है उतने रखिये और बाकी बूल जाएए चलो let's start with the reading और देखते हैं कि no contact में क्या feel कर रहे है आपके partner पहले मैं cards निकाल लेती हूँ अगर आपको यह जो cards निकालने वाला जो time होता है वो boring लगता है तो कुछ नहीं कर सकते है आपको देखना ही पड़ेगा क्योंकि इसी में energies pick होती है ठीक है तो अगर आप clear messages चाहते हो तो यह वाला part आपको देखना पड़ेगा जबले आप इसको थोड़ा सा fast forward करके देख fast forward मतलब एक option होता है YouTube पे settings में जागे अगर आप देखोगे वीडियो के fast forward करके एक option होगा तो थोड़ा सा fast forward करके देख लो मतलब बहुत समय आपको wait नहीं करना पड़ेगा चलो cards निकाल देते है let's see आपकी person no contact में क्या feel कर रहे है वाउ पहला ही card बहुत ही अच्छा है lovers का card आया है बट यह थोड़ा सा नंगुपुंगु card है तो हम इस खोल्टा रख देते हैं ठीक है king of swords again नंगुपुंगु है the star card यह बहुत नंगुपुंगु वाला ही deck है sorry for that the hermit है two of pentacles है okay तो इस deck से हमारे cards निकल चुके है अच्छा हुआ बहुत ही अश्लील deck था आगे पड़ते हैं और और cards निकलते हैं lovers की energy क्यों आई है आपके partner की why is the lovers card here lovers q है यहाँ पर nine of swords है काम करते है इसको उल्टा ही रखते मतलब सीधा ही रखते है और इसके ऊपर एक card रखते है मतलब मुझे at least पता चले ना के card कौन सा है ठीक है और इसको भी ठीक कर लेते है और इसके ऊपर भी कोई और card रखते है मतलब card at least धका रहे लेकिन मुझे पता चले कौन सा card है king of swords क्यों है why is king of swords here why is king of swords here ace of water याने ace of cups star card क्यों है seven of pentacles hermit क्यों है four of swords two of pentacles क्यों है eight of cups और एक last हमारे जो deck है उससे भी निकालते है cards और देखते है क्या cards निकलके आते है divine please clear message दीजे ओम साहिराम please clear guide करे nine of swords के energy क्यों है why is nine of swords here four of pentacles ace of cups क्यों है ace of cups क्यों है naps है यहाँ पर seven of pentacles क्यों है seven of wands four of swords क्यों है salik and eight of cups क्यों है okay cards की meaning आपको पता नहीं चल रहोंगे मैं बता देती हूँ nine of wands ठीक है two cards यहाँ पर है four of pentacles, devil, seven of wands, fool card और nine of wands सबसे पहले तो मैं आपको बता दू कि इस no contact situation में आपके person क्या feel कर रहे है सबसे पहले जो मैं देख रही हूँ यहाँ पर वो यह है कि देखो प्यार तो करते है इसमें कोई दो राहे नहीं है क्योंकि आप बहुत clear message पहला ही card lovers का आया है तो बहुती strong bond है बहुती ज़ादा प्यार feel करते हैं आपके towards and yes यह कोई friendship वाला प्यार नहीं है यह प्यार वाला प्यार है लेक romantic वाला ठीक है और यह person ना कहीं ना कहीं इस वक्त ना मुझे बहुत stress में दिख रहे है अब उस stress के पीछे ना बहुत बड़ी वज़े और वह बड़ी वज़े यह है कि वह बहुत ज़दा इन से क्योर हो रहे है literally इस person को डर लग रहे है कि कहीं आपके जिंदगी में इस no contact के दोरान कोई और ना गया हो कोई और ऐसा ना आपके लाइफ में आ गया हो जो आपके दिल के करीब हो गया जो जिसने आपका दिल जीत लिया जो आपके करीब आगया हो जिससे आप बात कर रहे हो मिल रहे हो तो यह बहुत ज़्यादा stress में है यह person they're not in a good state of mind right now and इतना overthink कर रहे है कि कहीं आपने कोई ऐसा कदम तो दिंदगी उठा लिया क्यों नहीं सोचे भाई तुम अगर कितने कितने टाइम तक बात नहीं करोगे तो क्या पागल है जो कोई तुमारे लिए वेट करता रहेगा तो क्यों यह person इतना फिर अभी stress ले रहे है जब आप उनसे बात नहीं कर रहे हो इसलिए न क्योंकि आपने वो मौका दिया भाई अगर कोई लाइफ में आएगा भी आपके तो क्यों आएगा क्योंकि इन्होंने मौका दिया ठीक है तो yes, they are very stressed और वो बस चाहते हैं कि आप उन्हीं के बने रहो वो अगर आपसे दो महिना भी बात नहीं करेंगे फिर भी वो चाहते हैं आप उन्हीं के बने रहो पताने कौन सा हाजमोला खाकर बैठे है ये परसन जो ऐसी सोच रखते हैं कि भही मैं तो बात नहीं करूंगा बर तुम को भी किसी से बात नहीं करने दूंगा क्यों तुम कहीं के राजाओ मारा जाओ तुमारे लिए वेट करते रहे कोई हाँ बही एनिवेज दूसरे चीज़ जो मैं देख रहे हूं वो ये है कि कहीना कहीना आपके परसन चाहते है कि आप उन्हीं में अठके रहो आपकी और उनकी अटेच्मेंट उनको पता है कि आप उनसे अटेच्ट हो और वो आपसे बहुत अटेच्मेंट फील कर रहे है वो आपका ही प्यार चाहते है वो किसी और का प्यार नहीं चाहते है और वो आपके लिए बहुत इंसिक्यूर हो रहे है उनको लगता है कहीं उसे कोई और प्यार तो नहीं दे रहा है, कहीं जैसे मेरे साथ उसके अटेच्मेंट थी किसे और के साथ तो नहीं बन गई, जो एक जाल मैंने बिच्छा रखा है, उसको अपने प्यार की जाल में जो मैंने उसको फसा के रखा है, वैसा ही वो जाल कहीं तोट तो नहीं गया, और भाग तो नहीं गया, और कोई और तो इसको अपने पयार की जाल में नी नी फसा लिया, तो आपके परसन के मन में अजीब गरीब खयाल आ रहे है, वही बोल रहे हैं, पता नी कौन सा हाजमोला खा लिया है इस परसन ने, बाल भी white हो गए होंगे सोच सोच के इतने दिनों में ठीक है तो ये प्यार तो चाहते है और बहुत strong attachment आपकी towards feel कर रहे है और वो जो एक जाल में आपको उन्होंने literally जाल में आपको जो एक भसा के रखा है न वो नहीं चाहते है कि वो जाल के बाहर आप निकलो उस attachment से नहीं चाहते है वो बाहर निकलो समझ रहो animal movie देख क्या है ऐसा लगता है मुझे anyways दूसरी चीज़ जो मैं यहाँ पे देख रही हूँ न वो यह है कि परसन इनको पता है इनको दिख रहा है साफ साफ कि इनकी दाल अब गलने नी वाली है इनको बहुत जदो जहद करनी पड़ेगी भई आपका प्यार जीतने के लिए आपका ट्रस जीतने के लिए आपके दिल में जगे बनाने के लिए इनको पता है कि अब इनोंने ही सारी दाल गला दी है सडादी है इनको पता है सबकुछ अब बहुत मुश्किल होने वाल है क्योंकि obstacles बहुत सारे है आपका trust जीतना मुश्किल होगा आपके दिल में प्यार जगाना मुश्किल होगा आपके दिल लाइफ में जगे बनाना मुश्किल होगा इनको बहुत अच्छे से पता है कि इनके हाथ से बात निकल चुकी है और जैसे तैसे चीजे अगर ये ठीक कर पाए तो कर पाए बट इन्होंने होप नहीं कोई है होप बिल्कुल महाशे ने खोई नहीं अब तक इनको पताने क्यों लगता है कि अभी भी आप इनको माफ करोगे आप आरती का प्लेट लेकर इनके लिए दरवाजे पे रहोगे इनका तिलक करोगे इनके आरती उतारोगे फूलों का इनके ओपर वर्शाव करोगे, मीठा खिला होगे और इनको अपनी लाइफ में वापस लोगे. ऐसी गलत फहम इनोंने डेफिनेटली पाल रखे, लेकिन इनको डर भी है, इनको रियालिटी का पता है ना क्योंकि, कि इनोंने कितना सियापा कर लिया है, कितना ज़्यादा मुश्किल कर लिया है, situation को इनोंने, आपको आपको आज मेरी रीडिंग थोड़ी से अजीब लग सकती है, क्योंकि मैं पहले ऐसी रीडिंग कर दी थी, पता नहीं आज मेरा मन फिर से कर रहा है, कि मैं थोड़ी से हसी मजाग के साथ रीडिंग करूँ, ताकि आपको भी थोड़ा सच्चा लगे, आप भी एंजॉई करो, बट, सच में यार मतलब, हादी कर दिया आपके परसने, बट होप अभी भी खोई नहीं है, अभी भी ये होप रखते है, कि ये मुश्किलों का सामना कर लेंगे, और आपका दिल जीत लेंगे, और आपके दिल में बिना किराय दिये, ये एक, किरायदार बनके रहे लेंगे, इनको बहुत अच्छे से पता है, ठीक है, दूसरी चीज जो मैं देख रही हूँ, वो ये है, सुनिए गौर से, वो ये है, कि चुप-चुप है, क्योंकि उनको पता है कि, वो आपको पटा लेंगे, वो आपका दिल जीत लेंगे, वो अपने healing पे focus कर रहे है, जब आप किसी के उपर उंगले उठाते हो न, जब उन्होंने आपको गलत बोला, आपके साथ गलत व्यवहार किया, तब याद रखना, कि चारों उंगलिया आपके पास है, जब एक उंगलिया आप किसी को दिखा रहे हो, पॉइंट कर रहे हो, तो ये चार उंगलिया आपके पास ही है, तो वैसे ही इस परसन को कुछ कर्मा, डेफिनेटली ऐसा फेस करना पड़ रहा है, जिसके वज़े से ये थोड़ा शांत शांत आपको लग रहे होंगे, लेकिन ये तूफान के पहले की शांती है गाईज, इसके उपर बिल्कुल भी ट्रस्ट मत करो, इनकी भोली सी सूरत, ताखों में मस्ती में ध्यान मत दो आप बिल्कुल भी, ये बोली सी सूरत बहुत ही करामती है, ये बहुत ही ऐसा इंसान है न कि ये चुप चुप है, क्योंकि इनको पता है कि चुप रहूंगा तो बड़ी चलांग लगा पाऊंगा, ये पीछे पीछे जा रहे है क्योंकि बड़ी चलांग लगाना चाहते है, आपके पास आना चाहते है, आपका दिल जीतना चाहते है, आपको अपने प्यार में फिर से एक बार लट्टू करना चाहते है, इंप्रेस करना चाहते है, समझ रहे हो गाईज, ये person चुप है इसका मतलब आप ये मत समझोगे ये मुझे बूल गया, चला गया, ये वो नहीं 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 ये person चुप है क्योंकि ये अपने आपको ready कर रहे है अपने आपको heal कर रहे है mental level पर अपने आपको strong बना रहे है ताकि आपको face कर सके ताकि अपनी मन मर्जी कर सके ये risk लेना चाहते है अगर ये रिष्टा risk है तो ये risk लेना चाहते है हो सकता है इन्होंने पास में आपको बोला हो ये रिष्टा ऐसा है, ये रिष्टा वैसा है toxic है, वैसा है, ऐसा है लेकिन ऐसा वैसा रिष्टा ही अब इनको चाहिए आब इनको वही इंसान चाहिए जो इनको पहले टॉक्जिक लगता था भाई साब जो इनको पहले you know सीधे मूने करते थे यह परसन अब यह वही वही इंसान को अपनी लाइफ में वापस लाना चाहते हैं, मतलब आपको, they want to take that leap of faith, ठीक है, और इनको पता है कि वो पता लेंगे आपको, क्योंकि पहले भी पताया हुआ है, और आप पत भी चाहते हो बेवकूफ हो जैसे, इतने जल्दी नहीं पतने करें, थोड़ा सा टाइम लेने का, थोड़ा सा गुमाने का इनको, दो-तीन रैप्टे लगाने के इनको, और फिर इनको लाइन पे लाने का, दूसरे चीज़ जो मैं यहाँ पर देख रहे हूँ, वो यह है, अब जद्दो-जहद में लगे हुआ है, इनसान इनको डर लग रहे है, कि मैं क्या गोल माल करूँ, इनको आदत तो है गोल माल करने की, क्योंकि इनको आपका दिल जीतना है न अभी, तो गोल माल तो करना पड़ेगा भाई, सेटिंग तो लगानी पड़ेगी, अज़ेस्टमेंट्स तो करनी पड़ेगी, तो उसी ताक में बैठे है, वही कर रहे है, कुछ तो इनके खुराफाती दिमाग में चल रही है स्ट्राटेजी, यह कुछ तो आइडिया लगा रहे है, क्योंकि खुद गए न, अब सड़ा हुआ मूले के गए, तो अभी सड़ा हुआ मूले के वापस भी आना पड़ेगा न, तो वो सड़ा हुआ मूले के परसन आएंगे वापस, लेकिन आप डर भी लग रहे हैं, कहीं आप रिजेक्ट ना कर दो, आप थोड़ी न, इनकी पूजा करने के लिए बैठोगे थाली लेकर, आप उनको डर भी लग रहे हैं, डर तो इनको बहुत सारे लग रहे हैं, आपको खोदेने का डर भी लग रहे हैं, इनको लगता है कोई और हीरो, हीरोईन आगई होगी आपके लाइफ में, कि आपके परसन पूरी तरह से पागली हो गया है, मुझे लगता है, लेकिन डरो मत प्यार बहुत करते हैं, और आपका समय है, पॉपकॉन लो, पैर पे पैरे डाल के बैठो जैसे मैं बैठे हुई हूँ, और मज़े लो इस परसन के, क्योंकि अब ही आपके पीछे भागेंगे, अब वो थाली का जो बैंगन होता है, जो इदर उदर उदर गटकूले खा रहा है, वो अभी आपका टाइम में देखने का इस परसन के मज़े देखो आप, कैसे लगी है मज़ेदार रीडिंग कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा, कैसे लगी हैं के हाल देखकर, मज़ा आजाएगा आपको ही रीडिंग सुनके मुझे पत है, कमेंट्स में मुझे ज़रूर अना गाईज, तो आज तो ऐसी रीडिंग नहीं करूँगे, दिन आज खतम हो चुका है काम मेरा, जितना भी करनाता मैंने कर लिया है, मिलते अगली वीडियो में, टाटा, बाई बाई,